हेलो एवरीवन, आज के इस नए वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 13.5 के अंदर हमें क्या कुछ नए अपकमिंग फीचर्स मिलने वाले हैं और जो कि 13 के मुकाबले कितना ज़्यादा बेटर आपके लिए साबित हो सकते हैं, ये भी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। अगर आप सोच रहे हो कि भाई 13 तो अभी तक मिला नहीं है सभी डिवाइसेज को, तो 13.5 कैसे आ गया है इतनी जल्दी, तो आपको अगर याद नहीं है या फिर आपने मेरा ओल्ड वीडियो नहीं चेकआउट किया है जो कि ये है जिसमें मैंने आपको बताया कि 13.5 किन किन डिवाइसेज को नहीं मिलेगा और उसके अलावा जो डिवाइसेज बच जाते हैं उनको मिलेगा। तो आपने अगर ये देखा होगा तो मैंने आपको बता दिया था कि भाई इंटरनल टेस्टिंग चालू हो चुका है 13.5 का। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन ऐसे टॉप 10 प्लस नए फीचर्स है जो कि आपको 13.5 में इन फ्यूचर देखने को मिलेंगे। और जो चाइना के वीकली अपडेट या टेस्टिंग अपडेट आते हैं ना, उन पर इन सभी फीचर्स को टेस्ट किया जा रहा है, जो कि मैंने यहाँ पे अभी इंस्टॉल कर रखा है अपने POCO X2 device के अंदर, जो कि चाइना में ये फ़ोन अवेलेबल है के थर्टी के नाम से। और यहाँ पे मैं ऑफिशियल MIUI 13 यूज कर रहा हूँ, जो कि अभी धीरे धीरे रोल आउट होना शुरू हुआ है सभी MI 11X users के लिए। तो यहाँ पे ये समझ लो कि आपको अपकमिंग फीचर्स इस वीडियो में पता चल जाएगा और साइड बाय साइड कंपैरिजन भी आपको मिल जाएगा 13.5 और 13 के बीच का, कि किस तरीके से साइड बाय साइड हमें बदलाव में डिफरेंट देखने को मिलता है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं, और वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ यार लाइक करिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब। सबसे पहले अगर चेंज की बात करें ना, तो वो आपको देखने को मिलता है सबसे बड़ा डिफरेंट कैमरे के अंदर। कैमरे के अंदर बहुत कुछ बदल दिया गया है और इस कैमरे के बारे में मैंने इस बार के EU के वीकली अपडेट में भी आपको बताया था ये कैमरे में कुछ बदलाव आया है। तो आज साइड बाय साइड आप देख लो, इधर है जो कि 13 और इधर है 13.5। तो आप देखोगे यहाँ पे फोटो है, यहाँ पे भी फोटो है, उसके बाद वीडियो देखने को मिलता है, यहाँ वीडियो देखने को मिलता है। अब यहाँ पे 13 के अंदर प्रो मोड आ गया, जबकि यहाँ पे 13.5 के अंदर हमें डॉक्यूमेंट देखने को मिलता है, जो कि डॉक्यूमेंट हमें पहले यहाँ पे मोड के अंदर देखने को मिल जाता था, जिसे अब यहाँ पे साइड में रख दिया गया है। और यहाँ पे आप देखो इसका जो प्रो वीडियो और फोटो के जो टेक्स्ट फॉन्ट है ये हल्के बोल्ड और आपको वाइट ज़्यादा देखने को मिल रहे होंगे, जबकि यहाँ पे हल्का डार्कर और थोड़े से पतले फॉन्ट देखने को मिल रहे हैं। तो फॉन्ट के अंदर भी बदलाव कर दिया गया है। साथ ही साथ आप देखो यहाँ पे वन एक्स जो लिखा हुआ है ना, ये आपको नॉर्मल वन एक्स है, आगे पीछे आपको डॉट डॉट दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पे वन एक्स वाइट में देखने को मिलता है और यहाँ पे टू एक्स और पॉइंट सिक्स एक्स नाम दिखाई दे रहे हैं, जबकि यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमें पता चलता है कि वो टू एक्स है, वन एक्स है और यहाँ पे पॉइंट सिक्स एक्स है, जबकि यहाँ पहले से आपको इंडिकेट करता है। तो ये कैमरे के यूआई के अंदर आपको चेंज दिखाई देगा। साथ ही साथ अगर हम टू एक्स पे आते हैं तो ये वाइट हो जाता है, जबकि यहाँ पे वाइट नहीं होता, सिर्फ आपको नाम ही नज़र आता है और ये हल्का डार्कर ही रहता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो।
अगर मैं यहाँ पे दोबारा टैप कर दूँ इस टू एक्स के ऊपर तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फोटो मोड पे आने के बाद जो कि जूम स्लाइडर का, जिसमें point six X, one X, two X, five X और टेन एक्स दिखाई देता है। वहीं पे अगर हम 13.5 के चेंज की बात करें तो टू एक्स पे आते हैं, डबल टैप करते हैं तो इसके जो स्लाइडर है वो नीचे की ओर देखने को मिलते हैं, one X, two X, three X, four X, six X, जबकि यहाँ पे टॉप पे देखने को मिलता है। तो आप साइड बाई साइड देख सकते हो किस तरीके से बदलाव दिखाई दे रहा है। इसके अलावा अगर हम सेटिंग के अंदर इन कर जाते हैं जो कि हमारे 13 है, तो यहाँ पे आपको दिखाई देता है एक सेटिंग का नाम जो कि हमारा है वॉल्यूम बटन फंक्शन। अगर सेम सेटिंग हम यहाँ पे चेकआउट करें जो कि 13.5 के अंदर आएगा तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप देख सकते हो टाइमर टू एक्स है और यहाँ पे आपको शटर देखने को मिलता है। तो दोनों में आपको सेटिंग के अंदर भी बदलाव दिखाई देता है, यूआई के अंदर भी, फॉन्ट के अंदर भी, और कुछ चीज़ें पहले से थोड़ा सा रिफाइन कर दी गई है जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगता है और हेल्पफुल भी फीचर्स हो चुका है। क्योंकि पहले हमें यहाँ पे पता नहीं चलता था कि भाई टू एक्स कौन सा है, वन एक्स कौन सा है, टैप करने के बाद पता चलता था, बट अब ये पहले से आपको इंडिकेट कर देगा कि भाई हाँ मैं टू एक्स हूँ और वो वन एक्स है, कुछ इस तरीके से। इसके अलावा चेंज आपको देखने को मिलता है FILE MANAGER के अंदर। जैसा कि आप यहाँ पे आओगे तो आप देखोगे यहाँ पे आपको एक प्लस फोल्डर का साइन दिखाई दे रहा है, उसके बाद चार डॉट देखने को मिल रहे हैं और ट्रिपल नाइन देखने को मिल रहा है। जबकि हम अपने 13 के फोल्डर के ऊपर जाते हैं यानी FILE MANAGER के अंदर जाते हैं तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ चार लाइनें देखने को मिलती है जो कि कुछ इस तरीके से काम करती है। जबकि यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा एनिमेशन भी देखने को मिलता है और इस पर टाइप कर देते हैं जो कि हमारा ये रहा। तो यहाँ पे आप देखोगे टाइप करते हैं और यहाँ पे टाइम करते हैं मॉडिफाई, तो इनके बीच में आपको एक अलग सा एनिमेशन दिखाई देता है। जबकि यहाँ पे ऐसा आपको कुछ भी खास नया देखने को नहीं मिलता है जो कि हम शॉर्ट पे आते हैं तो, तो सिंपल सा यहाँ पे लुक रहता है। और देख सकते हो किस तरीके से काफ़ी अंदर हमें जाना पड़ता है चेंज करने के लिए, जबकि यहाँ पे वन क्लिक पे ये सामने आ जाता है। साथ ही साथ प्लस के आइकन पे क्लिक कर दें तो आपको देखने को मिलेगा ये जो पॉपअप आया है बीच के अंदर है, ना कि नीचे की ओर है, और यहाँ पे अननेम्ड फोल्डर दिखाई दे रहा है। जबकि पहले हमें ओल्ड वाले जो कि 13 है उसमें आपको देखने को मिलता है न्यू फोल्डर और ये नीचे की ओर है जबकि ये बीच में है। तो कई सारी चीज़ को बीच में कर दिया जा रहा है क्योंकि आपको पता है कि एंड्रॉयड 12 आना शुरू हो गया है और एंड्रॉयड 12 का जो 100 मोड है ना वो कितना ज़्यादा ईजी है, जिसके वजह से जब भी हम 100 यूज करते हैं अपने फ़ोन को ना तो कई सारी चीज़ों को नीचे की ओर यूज करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती है इस लेआउट की वजह से। इसलिए सभी को पॉपअप में और मिड में डाला जा रहा है ताकि आप 100 इजी तरीके से यूज कर पाओ अपने फ़ोन के अंदर। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे ओके बटन दिखाई दे दिया, जबकि यहाँ पे भाई गायब हो गया। तो यहाँ पे हम कैसे यूज कर पाएंगे जबकि यहाँ पे हम इस तरीके से टाइप करके यूज कर सकते हैं। तो इसमें अभी कई सारे ऑप्टिमाइजेशन और आना वाला है, इसलिए कई सारी चीज़ों को यहाँ पे बीच में ऐड किया जा रहा है। बाकी अनदर चेंज आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि हम किसी भी फोटो को इस तरीके से सिलेक्ट करते हैं और मोर पे क्लिक करके सेंड करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे जितने भी ऑप्शन है ना वो आपको नीचे की ओर देखने को मिलते हैं। जबकि यहाँ पे हम किसी भी फोटो को सिलेक्ट कर लें कुछ इस तरीके से और यहाँ पे शेयर करें तो आप देखोगे इसका जो पॉपअप है वो आपको बीच में देखने को मिलता है और नीचे आपको ब्लैंक दिखाई देता है। तो यहाँ पे फिर से जो 100 के लिए ऑप्टिमाइज किया गया है ताकि आपको बीच में देखने को मिले और 100 में आसानी हो आपको यूज करने से रिलेटेड। तो ये भी बदलाव आपको यहाँ पे दिखाई देता है।
साथ ही साथ थोड़ा सा चेंज आपको देखने को मिलेगा, सेटिंग के अंदर जाना पड़ेगा, उसके बाद एडिशनल सेटिंग पे जाना पड़ेगा और यहाँ पे कीबोर्ड के ऊपर इसके जो लेआउट है ना, इसमें भी थोड़ा सा बदलाव किया गया है और और भी चेंज आने वाला है, ऑप्टिमाइजेशन आने वाला है, तो यहाँ पे भी आपको चेंज दिखाई देगा। अनदर एक और चेंज आपको देखने को मिल जाता है जो कि आपको दिखाई देगा आपके कनेक्टिंग एंड शेयरिंग के बाद हॉट स्पॉट के अंदर, जो कि यहाँ पे इथरनेट दिखाई देता है। यूएसबी के बारे में तो आपको पता ही होगा, बट एक और नया ऑप्शन आ चुका है। बट ये कैसे काम करेगा, जब प्रॉपर तरीके से आ जाएगा तभी हमें पता चल पाएगा, तो इसके लिए हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। और एक और काफ़ी इंटरेस्टिंग चेंज आपको देखने को मिलेगा आपके डिवाइस के अंदर 13.5 के अंदर, जो कि आपके रिफ्रेश रेट से रिलेटेड होगा। जैसे कि आप यहाँ पे ये लुक देख पा रहे हो ना, इसे भी काफ़ी हद तक ऑप्टिमाइज किया गया है और मॉडिफाइड किया गया है, बट ये अभी तक मिला नहीं है, इंटरनल टेस्टिंग में है। तो इसके कुछ फोटोज निकल के सामने आए हैं जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो देख सकते हो ये चाइना में लिखा हुआ है, तो ये दोनों को कंबाइन कर दिया गया है, जो कि यहाँ पे अलग दिखाई दे रहा है। कुछ यहाँ पे डिस्क्रिप्शन वगैरह दिया गया है और 120 यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ये एक आपको ऑप्शन के रूप में काम करेगा, जिस पर क्लिक करते ही ऑप्शन आ जाएगा 60, 90, 120, और आप यहाँ से जैसे चाहो वैसे सिलेक्ट कर पाओगे। जैसे कि हम पहले बैटरी के लेआउट को सिलेक्ट करते थे, सेम उसी तरीके से ये यहाँ पे काम करने वाला है। तो ये 13 का लुक है और ये है 13.5 का, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट सामने आएगा तो पता चलेगा कि भाई काफ़ी अच्छा है या फिर जस्ट टाइम पास किया गया है। तो ये भी चेंज आपको दिखाई देगा। अनदर चेंज आपको देखने को मिलता है रिसेंट से रिलेटेड, जो कि आप देख पाओगे रिसेंट किस तरीके से चेंज कर दिया गया है। छोटा सा विंडो है, उसके चारों तरफ ब्लर इफेक्ट दिखाई दे रहा है और पूरा ब्लर है, तो अलग सा लेआउट दिया गया है। बट अभी के रिसेंट की बात करें ना, तो ये कुछ सिंपल सा देखने को मिलता है। तो ये कैसा होगा, किस तरीके से काम करेगा, जब मिलेगा तभी पता चल पाएगा, क्योंकि अभी तो सिर्फ इमेजेज ही निकल के सामने आई है। तो ये टोटल इन्फॉर्मेशन निकल के सामने आया है जो कि 13.5 में हमें देखने को मिलेगा। लेकिन इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं जो कि 13 के लॉन्च इवेंट में बताया गया था, जो कि अभी तक नहीं मिला है। जैसे कि हमारा ये नया वाला कंट्रोल सेंटर, तो I think ये भी आपको 13.5 में ही ऑफिशियली देखने को मिलेगा। लेकिन आप चाहो तो भाई मैनुअली एक्टिवेट कर सकते हो, जिसके ऊपर मैंने कई बार वीडियो भी दे रखा है और मैंने यहाँ पे एक्टिवेट भी कर रखा है। तो अगर आपको नहीं पता है कैसे एक्टिवेट करना है तो यार जाओ प्लेलिस्ट चेक करो, सिस्टम ऐप्स अपडेट वाला, वहाँ पे आपको वीडियो मिलेगा, उसका आप फॉलो करके ये एक्टिवेट कर पाओगे अगर आप एक्टिवेट करना चाहते हो तो, क्योंकि इसका लुक मुझे रियल में काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। अनदर चेंज आपको देखने को मिलता है साइड बार से रिलेटेड, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलता है स्पेशल फीचर्स के अंदर ये साइड बार जो कि हमें मिल चुका है, जो कि हम यहाँ पे एक्टिवेट कर रखे हैं। बट 13.5 के अंदर थोड़ा सा और यहाँ पे मॉडिफाइड कर दिया जाएगा, वो कैसे काम करेगा तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो साइड बार है ना वो इसी साइड है, जबकि मैंने इसे इस साइड पे मूव कर रखा है। तो ये मूवेबल हो जाएगा 13.5 के अंदर, आप इसे लॉन्ग प्रेस करके होल्ड करके कहीं पे मूव कर पाओगे, जो कि 13 पे काम नहीं कर रहा है। बट 13.5 के अपडेट आने के बाद ये कुछ इस तरीके से आपका काम करने लग जाएगा और आप इसे कहीं पे भी चाहो तो एडजस्ट कर सकते हो। तो ये भी चेंज आपको देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ा चेंज आपको दिखाई देगा गेम टर्बो के अंदर, जिसका अपडेट अभी आना शुरू भी हो चुका है और मैंने डेडिकेटेड वीडियो भी दे रखा है। आप देखोगे यहाँ पे गेम टर्बो का नया सा लुक।
देख सकते हो बिल्कुल ही नया लुक है और इस पर मैंने वीडियो भी दे रखा है, शायद आपने यूज भी कर लिया होगा या यूज कर भी रहे होगे। इसके अंदर काफ़ी कुछ चीज़ चेंज कर दिया गया, ऑप्टिमाइज कर दिया गया है, जो कि आप चाहो तो डेडिकेटेड वीडियो देख सकते हो। वहाँ पे मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से इसे एक्सप्लेन कर रखा है और इसे चाहो तो अभी कभी यूज कर सकते हो, बस सिस्टम ऐप्स को आपको अपडेट करना पड़ेगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देखोगे, अगर मैं यहाँ पे स्लाइड करता हूँ तो यहाँ पे आपको रेड कलर का गेम टर्बो देखने को मिलता है और बाकी इधर परफॉर्मेंस वगैरह के अदर ऑप्शंस वगैरह देखने को मिलते हैं और यहाँ पे कलर भी चेंज हो रहा है। जबकि अभी जो आप यूज कर रहे हो गेम टर्बो वो एक नॉर्मल से लुक के साथ ही आपको देखने को मिलता है, जिसमें कुछ खास नया आपको दिखाई नहीं देता। तो सिंपल सा अभी का गेम टर्बो है। तो ये सारे चेंज आपको 13.5 के अंदर ऑफिशियली मिलेंगे, लेकिन अगर आप यूज करना चाहते हो ना अभी के अभी, तो उसके लिए आपको फ़ोन का बूटलोडर अनलॉक करना पड़ेगा और कई सारी चीज़ें करनी होगी, जिससे रिलेटेड मैं अक्सर वीडियो देता रहता हूँ। लेकिन भाई वेट करो, आपको जब 13 मिलेगा उसका 13.5 मिलेगा तो ये सारे फीचर्स का बेनिफिट आप ले पाओगे, जो कि मैंने अभी यहाँ पे आपको दिखाया है। तो मैंने अपकमिंग फीचर्स भी बता दिया और साइड बाय साइड कंपेयर भी करके दिखा दिया है। आई होप कि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहा होगा आपके लिए और पसंद भी आया होगा। तो प्लीज़ यार लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके यार बेल आइकन को ऑल पे सेट करें, ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए ना आपको नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।